नमस्कार आप देख रहे हैं इबी स्चार न्यूज और मैं हूँ आपके साथ मनप्रित कौर बुल्टिन का सुर्वात करते हैं और वक्त हो चला हुतर प्रदीश की तमाम खबरों का रुक करते हैं पहली खबर की ओर जहासी में भाजपा कारयाले पर प्रेस कौनफरेंस का आयोचन किया गया पंचाय चुनाव को लेकर प्रदीश उपाध्यक्ष वजिला प्रभारी कमला वती सिह ने भाजपा कारयाले पर प्रेस कौनफरेंस की प्रदीश उपाध्यक्ष ने बताया कि कॉंग्रेस और सपा के कारकरताओं ने पार्टी छोड़कर बीजेपी की सदस्सिता ग्रहन की साथी भाजपा जहासी में जिला पंचायर सदस्स की पूरी 24 घंटों में अपनी जीत दर्च कराई यह क्या देखेए है कि जिन भारती जन्ता पार्टी के कुछ कारकरताओं ने मेरे पर्चा भरा था आज वो हमारे कारकरता आज अपना पर्चा वापस किये हैं जिसमें नेहा माहोर है उसके बाद जो है संतोस पचवरी जी है और बलबिर पाल जी ये तीन लोग पर्चा वापस किये हैं इसके अलावा हमारे आज भारती जनता पार्टी में परिवार के रूप में सामिल हुए सत्य प्रकास तिवारी जी जो पूर प्रधान है और सिया अपलाग बाम और के हैं ये समाजवादी पार्टी से आए हैं देखे अशा है कि जिन भारती जनता पार्टी के कुछ कार करता हुने मेरे नमस्कार बता दे कि कुछिनगर से एक खबर सामने आई है जहां जमीनी विवाद में दो पक्षों में मार पीट की गई है मारने पीटने की घटना सामने आई है घटना उतरपदेश के कुशिनगर में तुर्क पट्टी थाना छेतर के चंदोटा गाउं का है जहां जमीनी विवात को लेकर दो पक्षों में जम कर मार पीट हुई जानकारी के मताबिक इस घटना में दो बच्चियां सहित चार लोग घायल हो गए वही घायलों को पास के जुला अस्पताल में ले जाया गया और भरत्ती करा आगया हालांकि घायलों के स्थिती गंभीर बताई जा रही है गौर तलब है कि जानकारी मिलते ही पुलिस मौके पर पहुँच गई और एक आरूपी को गिरफतार कर मामले की जांच में जुट गई पंचायत चुनाव का आगाज हो चुका है और दूसरे चरन की नामांकन प्रकरिया शुरू हो चुकी है और इस बीच लोगों ने बढ़चर कर हिस्सा लिया है नमांकन प्रकरिया में आज 33 पंचायद चुना में ग्राम पंचायद और 63 पंचायद सदस्यों ने अपनी नमांकन प्रकरिया में बढ़चर कर हिस्सा लिया और पत्याशियों से उनकी राय भी जानी तो बताया कि वह अपने पंचायत की जनता के लिए तन मन और हर तरीके से हमेशा तयार रहेंगे और अपने ग्राम पंचायत में नेक कारे करेंगे और अपनी जनता के लिए हर दुख मुसीबत में तयार रहेंगे अभिना मंकन की गिंती नहीं हो पा रही है देर राद तक होगी गिंती एक बार फिर दहीच प्रुथा के लिए प्रतारित किया गया है पत्नी को दहीच प्रतार्णा और मारपीट का मामला सामने आया है रामपुर के भूट थाना छेत्र किस रोल गाओं में सामने आ रहा है जहां अजमुन की शादी लॉक्टाउन के एज समय अब्दुल कादिर से हुई थी मितका के परिवार वालों का कहना है कि उन लोगों ने हैसियत के मुताविक सभी चीजें दी थी बावजूद इसके ससुराल वाले विवाहिता को मारपीट कर प्रतारित कर रहे थी और एक लाख रुपे लानी की डिमांड कर रहे थी मितका गरीब परिवार की होने के कारण मितका का परिवार डिमांड पूरी नहीं कर पाया जिसके चलते ससुराल वालों ने विवाहिता की गलागोट कर हत्या कर दी पुलिस से इनसाफ की गुहार भी लगाई है फिलहाल पुलिस ने सियासत दर्ज कर के मुअमले की जाज शुरू कर दी है अक्सर वो मारा करता है एक लाफ दो इमांग तब इससे ज़्यादा परिशान कर देना ले मिक्सिया आगा था जाए वह बूरे तरीके से मारा था जिए में वर्दमा तो मैं गया भी था मैंने समझाया भी मगर उसके बाब जी भी नहीं माना हो और कल हमें फोन आया कि उसके तब इसको को अध्यात वह निमारी टकर दोनो यूवतियों की मौके पर ही मौथ हो गई काट ठाना छेत्र के रसुल्लापुर मोर के पास दोज पूटी सवार शिक्षिकाओं को अग्यात वाह ने टकर मार दी जिससे दोनो यूवतिया सडक पर ही गिर गई चकर इतनी तेज थी कि दोनों युवतियों की मौके पर ही मौत हो गई दोनों युवतिया सगी बहने बताई जा रही है मेरी जानकारी के अनुसार सिकंदर काला गाओ निवासी पुर्व बस्पा जिलाध्यक्ष सुरेश चंद्र गौतम की दो बेटी ममता व अजुलता जिसमें एक सहायक अध्यापक है व एक शिक्षा मित्र है दोनों युवतियां भैस्टा कला के प्रत्मिक विद्याले में तैनाथ है दोनों बहनी स्कूटी से ही स्कूल रोज चाती है और बुद्वार को दोनों बहनी स्कूल से बाहर निकली थी और इसी दोरान ये हाथसा हुआ जहां मौकी पर ही दोनों युवतियों की मौत हो चलाए गए अपराधिक धरपकड अभियान जहरीली शराब के मामली में बड़ी सफलता हासिल की गई है पुलिस अधिक्षक मनूज सोनकर के निर्दीश पर चलाए जा रहे अपराधिक धरपकड अभियान के तहत जनपद की धौलना थाना पुलिस को जहरीली और अवैद शराब के मामली में बड़ी सफलता हाथ लगी है पुलिस ने सैक्डो लीटर जहरीली और हरियाना मारका शराब के अलावा शराब बनाने वाले भारी मात्रा में उपकरन बरामत कर पाच कुख्यात शराब माफियाओं को भी गिरफतार किया है दूसरे दिन भी नामांकन प्रकेरिया में भारी भीड देखी गई है स्पी ने सुरक्षा विवस्था का जाइजा भी लिया जनपद में 33 पंचाय चनाव के लिए नामांकन करने वालों की दोड में जिला पंचाय सदस से बागपत कलेक्टरीट कार्याले में दूसरे दिन आज नामांकन भरने वालों की भीड लगी हुई है कलेक्टर गेट पर पुलिस कर्मी वा सुरक्षा कर्मी भी गेट पर मुस्तैद से दिखाई दियें और मुस्तैद लगे रही लोगों की सुरक्षा के लिए बागपत कोत्वाली पुलिस बल भी मौजूद रही मही जिला अधिकारी बागपत राज कमल यादव एसपी बागपत अभुशेक सिहनी जिले के अलग-अलग ब्लॉग पर निर्भण कर सुरक्षा विवस्ता का जाजा लिया लोगों ने समयदल शिलता के तो मानाख्षा वनके अंसार समयदल शिल प्लस अथ समयदल शिल और सबीदल शिल पर नितियां किये जादें वहापन इसपर चुनाव एकपार तरशी तरीके से हो इसके हम लोग पुरी बस्ता सुनिशिक रहें और जैसा कि आप देखें सबीद शिल गया संतिक राज नामंकन भी हो रहा है किसे प्रकर कि कोई कटनाई कहीं नहीं है कि तो चुना पर चाता है कि हम लोगों कास पर्याप तो सेक्टर में स्टेट हम नहोंने अहाली सेक्टर में स्टेट और बारा चोशन पूरे जनपत को पीस कमीटी की सदस्यों की मीटिंग की गई है नवरात्री त्योहार को लेकर यह मीटिंग का आयूजन क्या गया रामनगर थाना परिसर में रमजान त्योहार नवरात्री त्योहार वर डॉक्टर भीमराव अंबेटकर जैनती को लेकर चेतरिया सम्मानित नागरिकोग तथा पीस कमीटी के सदस्यों की मीटिंग की गई चेतरदिकारी रामनगर की अध्यक्षता में यह पूरी मीटिंग आयू जित की गई सभी को कोविड-19 के दृष्टिगत रखते हुए सतर्क रहने और मास्क लगाने के सजेशन्स भी दिये गए और गाइडलाइन्स का पालन करने का निर्देश दिया गया दबंगो की दबंगाई आई है सामने दबंगो का खुलेयाम आतंक देखने को मिला इस समय मारपीट और खुलेयाम दबंगाई की घटनाओं में बार-बार खबरे सामने आ रही है और पुलिस विवस्था के नाम पर सिर्फ खाना पूर्ती से दबंगो का खुलेयाम आतंक व इसकदर नजर आ रहा है कि महिलाई दुकानदार और ग्रामीन सभी अपने आपको असुरक्षित महसूस कर रहे हैं जिले में पिछले 24 घंटे में चार थाना छेत्रों में खुलेयाम दबंगो की मारपीट के लाइव वीडियो सोशल मेडिया पर वाइरल हुए हैं और एक महिला जब तंग आ गई तो महिला ने उसकी सरयाम चपलों से पिटाई कर दे इस तरह का वीडियो भी सामने आया है खाना कायम गंज जन्पत फरकावाद गोर पर खड़ा था कि रास्ते से तिंकु पुत पपू निवासी मौला दलवीद खाना संसावाद जन्पत फरकावाद अपरी मोटर फैक्किल से सामान खेदने बाजार जा रहा था कि नास्ते में तिंकु की मोटर फैक्किल से शिवम को हल्की सी तक्कर लग गई जिससे शिवम वह तिंकु में काफ नहीं हो गई उसके बाद तिंकु अपने घर जाकर अपने घर के लोगों को बुला लाया और शिवम के साथ मार्पीट की खाना कायम गंज अस्थाई जेल में खाकी हुई है बे लगाम उन्नाव में इस्थाई जेल में पुलिस की खुले आम गुंड़ाई देखने को मिली वारंटी युवक को इस्थाई जेल में आधादर्जन पुलिस कर्मियोंने की बेरहमी से पिटाई सफाई करने के ओ लेकर आधादर्जन पुलिस कर्मियोंने युवक को पीट पीट कर अध्मरा कर दिया घाल युवक को जिला अस्पिताल भीजा गया जेल प्रशासन के हाथ पाओ फूल ते नज़र आए इस बुलिटिन में आभी के लिए इतना ही बने रहे एबी स्चार न्यूस के साथ